जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Rakesh foji. दोस्तों आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे ssb hcm की work profile के बारे में कि ssb hcm की जो जॉब होती है वो मिनिस्ट्री जॉब है, ऑफिशियल जॉब है, लेकिन ऑफिस के अंदर जो ssb के hcm उसको क्या काम करना पड़ता है, क्या प्रक्रिया उस कार्य करने की, इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर force से संबंधित आपको सभी प्रकार की जानकारियाँ मिलती रहती है। तो दोस्तों ssb hcm का कार्य ऑफिशियल है, ये सभी को पता है। आपने वीडियो भी देखे होंगे, आपने जब फॉर्म अप्लाई किया है तो इसकी जानकारी सभी को है। इसके संबंध में मैंने भी वीडियो बना रखा है Job profile से संबंध में। और वैसे ssb hcm की अगर हम बात करें प्रमोशन से संबंध में, यूनिफॉर्म कौन सी पहनता है, जो भी ssb hcm से संबंध में आपके डाउट है, मैंने मैक्सिमम सब्जेक्ट पे वीडियो बना रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों hcm ऑफिशियल वर्क करता है, लेकिन ऑफिस के अंदर जो जो ब्रांच होती हैं, जैसे हर ब्रांच के डीलिंग होती है, जैसे एक hcm है उसको मेडिकल क्लेम का दे दिया, तो वो अपने जो उस टेबल के जितने भी मेडिकल क्लेम से संबंधित पूरी बटालियन के जो भी क्लेम आएंगे उसके पास में आएंगे। एक जब वहाँ एक hcm मान लो टीएडीए का देखता है तो बड़ी बटालियन के अंदर जितने भी टीएडीए क्लेम आएंगे वो उसके पास में जाएंगे। एक एजुकेशन अलाउंस का देखता है, कोई हाउस रेंट अलाउंस का देखता है, या किसी किसी के पास में जैसे डॉक्यूमेंट्स किसी चीज़ के लिए कम आते हैं तो उसके पास में दो दो तीन तीन चार्ज भी रहते हैं। जैसे वो सीए का देखता है, वो जीपीएफ का भी देख लेगा, एचआरए का भी देख लेगा, रिस्क अलाउंस वगैरह है उसका देख लेगा, ऐसे करके। लेकिन जिस hcm के पास में जो चार्ज उसको दिया है उस चार्ज से संबंधित जितने भी डॉक्यूमेंट्स आएंगे कंपनी लेवल से, हेडक्वार्टर से, वो सभी उसी के पास जाएंगे। उनके अंदर जिस जवान की मान लो किसी समस्या है, किसी जवान को एचआरए नहीं मिल रहा, या किसी जवान ने एचआरए के लिए पहले अप्लाई किया था, उसको कम समय का मिला, कुछ समय का नहीं मिला, तो वो अपने एप्लीकेशन अपने कंपनी ऑफिस में देता है। कंपनी ऑफिस से जो कंपनी के अंदर जीडी के बाबू बैठे रहते हैं वो उसको हेडक्वार्टर में भेज देते हैं बना के उसका परफॉर्मा कि भाई इस जवान की समस्या है, उसका एप्लीकेशन भेज देते हैं। तो वो मेन ऑफिस के अंदर आता है, जहाँ पे hcm बैठते हैं उसको मेन ऑफिस बोलते हैं। तो मेन ऑफिस के अंदर आएगा तो उस जो प्रॉब्लम्स को जो डीलिंग कर रहा है कि जैसे मेडिकल का है, टीएडीए का है, सीए का है, एचआरए का है, तो जो जवान की जो प्रॉब्लम थी जो उसकी डीलिंग कर रहा है उस hcm के पास में वो डॉक्यूमेंट्स आ जाते हैं। उसके बाद में hcm की कार्रवाई शुरू हो जाती है। वो उन डॉक्यूमेंट्स को देखता है कि भाई इन जो डॉक्यूमेंट्स में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है, अपने रिकॉर्ड में चेक करता है कि जवान ने जो एप्लीकेशन दिया है वो सही दिया है, जवान की रियल में प्रॉब्लम है, तो वो अपने जैसे अगर यूनिट लेवल की प्रॉब्लम्स होती है तो वो अपने उसका ऑर्डर निकाल के उसके जितने डॉक्यूमेंट्स है वो पूरे पुटअप करके कमांडेंट के पास में भेज देते हैं। कमांडेंट उस पर साइन कर देता है, अप्रूवल मिल जाता है, जवान की समस्या का समाधान hcm के थ्रू हो जाता है।
अगर उस डॉक्यूमेंट्स में या किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम्स होती है तो एचएम वो डॉक्यूमेंट्स वापस कंपनी कार्यालय में भेज देता है। जो जवान जीडी के जवान बैठते हैं वहाँ पे, वहाँ से फिर वापस उसी जवान के पास में डॉक्यूमेंट्स चले जाते हैं। तो ये एक प्रक्रिया होती है एचएम के पास आने के लिए। इसके अलावा जो भी एक जवान को कागजी कार्रवाई करनी है किसी भी संबंध में, मतलब जीरो से लेके हीरो तक जो भी कार्रवाई होगी तो ये मान लो यूनिट लेवल के ऊपर एचएम के ही थ्रू कार्रवाई होनी है, चाहे वो कुछ भी कार्रवाई हो, सैलरी से संबंध में हो, चाहे अपनी कोई घरेलू समस्या से संबंध में कमांडेंट से मिलना है, कमांडेंट का इंटरव्यू लेना है, या अपने डिस्ट्रिक्ट के कलेक्टर को, एसपी को उसको कोई लेटर भेजना है, तो जवान तो लेटर नहीं भेज सकता कि एप्लीकेशन लिखा और अपने एसपी को भेज दिया कि भाई मेरे परिवार के साथ समस्या है, मेरे को किसी प्रकार की समस्या हो रही है, तो कोई कार्रवाई नहीं होती। लेकिन वो कमांडेंट को एप्लीकेशन भेजता है कि सर मेरे को ये प्रॉब्लम है और मेरे को एसपी को लेटर भिजवाना है, कलेक्टर को, तो कमांडेंट एक जज की पावर रखता है और कमांडेंट उस लेटर के ऊपर सील मार के साइन करके उसको डिस्ट्रिक्ट में भेजता है। तो ये कार्रवाई जो लेटर टाइप करना है, जो भी करना है, तो ये मिनिस्ट्री स्टाफ जो जवान होते हैं, चाहे वो एचएम है, चाहे वो एएसआई है, चाहे एसआईएम है, स्टेनो है, जो मिनिस्ट्री स्टाफ का जो चार्ज में रहेगा वो इस कार्य को देखता है। यानी कि जो भी कार्य ऑफिशियल थ्रू होगा वो एचएम के थ्रू होगा। तो दोस्तों ये थे एक एचएम की work profile के संबंध में छोटी सी जानकारी। अगर इस जानकारी के संबंध में आपका किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। जय हिंद।